बहुत बार income tax pay करने के बाद आपको कोई गलती मिलती है जैसे यहाँ screen पे मैंने na income tax का एक चलान open किया हुआ आप इस चलान में details देख सकते हैं इसमें आ रही है assessment year, financial year, major head, minor head, amount आ रहा है amount in words, sin number यह बहुत important है अगर आपको correction करनी है तो यह भी required हो सकता है mode of payment, bank का नाम, bank का reference number, date of deposit, BSR code, चलान, number और tender date यह होता है हमारा income tax चलान जो हमारे लिए बहुत important है अगर आपने किसी भी तरह के tax की payment करी है तो अगर आपके पास यह चलान है तो आपके पास यह proof की तरह available होना जरूरी है बट कई बार भरते हुए क्योंकि online हम खुद pay करते हैं कई बार हमसे गलतिया हो जाते हैं जैसे assessment year गलत हो गया major head गलत हो गया, minor head गलत हो गया कुछ गलतिया हो जाती है तो person परिशान हो जाते हैं कि इनको correct कैसे करें क्योंकि यहां तो आपको सिर्फ 10 रूपे का चलान दिख रहा है जो मैंने आपको correction दिखाने के लिए ही पेक लिया था बट कई बार यह amount हजारो लाखों में होती है तो ऐसी किसी गलति के case में जो mind पे एक pressure बनता है न मैं उसे समझ सकती हूँ और आपका यह pressure इस वीडियो से release होगा आप इस वीडियो को end तक देखें तो आपको पूरी understanding हो जाएगी क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में live income tax चलान में correction करके दिखा रहे हूँ online घर बैठे बैठे आप खुद से कर पाएंगे इसके कुछ conditions भी रहेंगे जो मैं आपको clear कर दूँगे साथ साथ आप देख रहे हैं CA Guruji, मैं हूँ CA Pooja screen पे आपको बहुत सारे courses के नाम दिख रहे हैं जैसे GST, Income Tax, Accounting, Excel आप किसी भी course में अगर interested है advanced learning करना चाहते हैं तो CA Guruji Classes.com पे आएंगे यहां पे courses का section है combo courses भी है काफी सारे combo हमने बना दिये हैं और free में article पढ़ने के लिए text updates का tab है यहां हम daily बहुत important articles publish करते हैं तो आप एक बार जरूर विजिट करें CA Guruji Classes.com Now moving on to the चलान correction तो इसके लिए मैं आपको ले आई हूँ income tax.gov.il तो जब आपने text PE किया होगा या तो यहां से किया होगा यहां पे भी option है यह login के बाद भी आपके पास e-pay text की option आती है वहीं से आपने pay किया होगा तो जिस भी mode से किया है अब हम correction समझ रहे हैं इसके लिए आपको correction के लिए आपको login करना है तो मैं login कर लेती हूँ यह मैंने login कर लिया जिस चलान के लिए मुझे correction करनी है वहाँ पर login page में आके आप यहां services में आएंगे यहां पर आपको एक option दिखती यह वाली option चलान correction हम इसे use करने लिए आप गलती को ठीक करने के तो इस पे click कर लेते हैं यहां click करते हैं आपको अभी कुछ नहीं दिख रहा होगा यहां पर दिख रहा है no चलान correction submitted और कुछ नहीं दिख रहा है आपको click करना यहां create चलान correction request पे जैसे आपने इस पे click किया तो देखे चार ही steps में आपकी correction हो जाएगी बट make sure पूरे अच्छे से समझे क्या चीज़े में बता रही हूँ एक एक point बहुत important है तो यहां पर आपको select करना है attributes for correction in चलान तो आपको कौन से चलान के लिए किस detail में correction करनी है वो आपको बताना है यहां पर एक note लिखा है बड़ा important है जलान pertaining to assessment year 2021 जो यह assessment year है यानि इसका financial year हो गया 1920 onwards यहां पर उसी की facility अवलेबल है correction की ठीक है तो आप क्या क्या चीज़े correct कर सकते हैं या पर तीन चीज़े आप correct कर सकते हैं online चेंज कर सकते हैं assessment year को चेंज कर सकते हैं major head major head क्या होता है income tax companies वाला या income tax other than company तो उसमें कोई आपकी गलती हुए है वो भी आप सही कर सकते हैं या minor head जैसे आपने advanced tax भरना था गलती से self assessment tax भर दिया self assessment tax भरना था गलती से कोई और head में भर दिया जैसे हापे लिखा भी है demand payment as regular assessment इस तरह के किसी head में भर दिया आपने तो ये तीन correction आप कर सकते हैं वैसे आपको मैं suggestion देना चाहूंगी कि जब भी किसी tax की payment करें तो login के बाद यहाँ e-file में e-pay tax की option से करें उससे क्या है कि एक तो आपका कुछ data वहाँ पे auto fill हो जाता है चीक है तो गलती के chances कहीं ना कहीं कम हो जाते हैं और assessment year में तो make sure आप दो तीन बार जरूर check करें किसी से पूछना है तो पूछें टेक्स बरते हुए इनकी अगर आप पहले ही ध्यान रखेंगे तो गलती नहीं होगे अब हो गई है तो चले आप correction करना सीखते है इसमें एक important चीज है जो यहाँ पे लिखी है चलान correction request can be submitted within 7 days of चलान deposit date तो जो यह correction आप कर रहे हो ना कौन सी उसकी number वजहाँ पे एक ही स्टार लगाए वो कौन यह assessment year की गलती आप चलान payment के 7 दिन के अंदर ही correct कर पाओगे clear होगे आपको दिन दूसरा लिखा है इसमें चलान correction request can be submitted within 30 days of चलान deposit date तो जो यह दो correction है ना major head और minor head इनके लिए 30 दिन का time ठीक है तो पहले तो आप note कर ले assessment year की गलती आप 7 days तक ठीक कर सकते हैं और यह दोनों जो गलतीया है वो चलान deposit करने के 7-30 days के अंदर आप correct कर सकते हैं clear है इस चीज के लिए आप clear रहे और फिर कोई चलान correction request इनसे अलग है यह किसी और period की है तो फिर आपको contact करना है अपने jurisdictional assessing officer and for more detail please refer to help section of e-filing portal तो जो गलतियां यहां पर अवलेबल है correction के लिए वो आपको दिखनी है इसके अलावा कोई गलती ठीक करने है या फिर period आपका lapse हो गया जो यहां period मैंने बताए तो फिर आपको income tax office ही जाना पढ़ेगा correction के लिए चीक है तो यह बहुर important है इन चीजों का आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है ना मैं change in assessment year पर click कर रही हूँ continue पर click कर रही हूँ तो यहां पर मेरे पास first step में मैंने selection करा second step मेरे पास है identify करना चलान को तो अब मुझे बताना है कि मुझे कौन सा चलान यहां पर डालना है तो मैं दो तरह से बता सकते हैं मुझे assessment year पता है जो चलान में डाला था तो उससे otherwise चलान identification number SIM तो मैंने आपको चलान दिखाया था उसमें एक CIN था अगर आपके पास चलान अवलेबल है तो वो डाल दो assessment year दिख रहा है तो वो डाल दो जैसे मैंने 24-25 का भरा था तो मैंने select करा और continue पर click करना है तो यह देखिए यहां पर आगया मेरे पास यह चलान इसकी mapping इसने कर दी कि यह चलान हमारे पास एक शोवरा 10 rupees का जो 18th June को भरा गया जिसका assessment year रहा है 24-25 यह वो details है जो अभी right now चलान के अंदर हमने डाल दी है 24-25 टेक्स applicable कौन से में भर दिया income text other than companies में मालो आपने company में भर दिया other than में भरना था और self-assessment text में से भरा है 10 rupees ठीक है तो यहां पर एक ही चलान दिखिए आपके case में जादा हो तो आप आगे-ागे next next करके देख सकते हैं तो आपका अपना यहां से चलान select करना है वो select करेंगे हम मैं continue पर click करती हूँ यहां मैंने continue किया तो अब यहां पर update, detail for correction यहां मेरे पास option आगे फिर से मुझे सारी चीज़े दिखा दी, sin number दिखा दी है assessment year, text applicable, major head minor head, चलान का amount यहां पर assessment year मेरे पास आ रहा है चलान में मैंने जो enter किया था यहां लिखा है, बहुत ही clearly लिखा है existing चलान detail यह assessment year 24-25 तो आपको अगर change करना है तो अब यहां से आप select कर ले इसे मान लो मुझे करना है इसे 23-24, तो बस यह select करके इसे मुझे continue कर देना है, जैसे ही continue करूंगी तो fourth जो आएगा मेरे पास option चलान correction request को e-verify करने की ठीक है, verification तो मांगेंगे न वो आपने ऐसी कर दिया और बाद में आपको दिक्कत आए, तो यह है assessment year की गलती कैसे ठीक करनी है अब ऐसी हम minor और major head की समझ लेते हैं, back चलते हैं, back फिर से back यहाँ पर मैं अब इसे मैं इन दोनों को ही select कर देना है आप इकठे भी कर सकते हैं, मानों तीनों में ही गलती थी तो तीनों को भी select कर सकते हैं मैं इन दो को कर लेती हूं, continue पर click कर लेती हूं यहाँ पर assessment यह जो मुझे चलान मैंने डाला था यहाँ पर continue पर click कर लेती हूं तो यहाँ पर बही चलान मेरे पास show हो गया, उसको मैंने click किया continue कर दिया उसकी details आगी, अब नीचे मुझे पूछा जा रहा है कि देखिए, बहुत ही simple है existing चलान की आपकी जो major head है, वो other than company है और जो minor head है, वो self assessment tax है हमें अब जो update करना है, उसके लिए list में दिया है, जैसे कि income tax other than company के case में आपके पास option है, other than company या फिर state duty जो भी है, आप अपना head यहां से ले सकते हैं, then next है अब self assessment tax था जो भी आपने उसके अलावा भरना हो self assessment या outstanding demand तो वो accordingly आपको option देगा और बस आपको select करके और continue पर click कर ले यह बहुत साथा परिशानी तब भी persons को होती है, कई बार वो pan ather linking के लिए बैठते हैं उस time पर उन्हें 1000 की late fees pay करनी होती है, उस time पर भी बहुत जादा गलतियां कर देते हैं, assessment year की head की, तो वो फिर इस गलती को यहां से सही कर सकते हैं, और मैं time दुबारा बता रहे हूं कि assessment year की अगर आपको correction करनी है, तो वो तो 7 days के अंदर आप कर पाएंगे payment करने के, और जो other है, major and minor head वो आप 30 days के अंदर ही correct कर पाएंगे, और इन days को miss कर दोगे, तो फिर तो आपको income tax office ही जाना पड़ेगा, online चलान correction की आपके पास यही options available है login करने के बाद, तो अगर आप खुद की चलान correction नहीं कर रहे हैं, किसी और की कर रहे हैं, तो उनी का income tax account यहाँ पर login करिएगा, जिनके pan से आपने tax pay करा है, इस बात का ध्यान रखिएगा, तो अभी मैंने आपको बताया, pan ather linking के time पे भी बहुत गलतियां करते हैं person, तो इस तरह की important videos की pan ather linking की क्या importance है, आपका pan अब inoperative हो सकता है, regularly CA Guruji चानल पे आ रहे है, आईटर से रिलेटेड भी, तो आप यहाँ से अपने लिए वीडियो स्पिक करें, हमारे चानल पेज़ पे आके और उनको अराम से देखें, जो भी आपके लिए important है, और इस वीडियो के नीचे भी और हमारे चानल पेज़ पे, आपको यहाँ पे एक बटन दिखे रहा है, सब्सक्राइब का, इस पे क्लिक कर लेंगे, यह आपके लिए बिल्कुल फ्री है, CA Guruji Classes.com पे यहाँ पे हमारे courses के लिए जाए courses section में, यहाँ आपको course दिखे रहे हैं, Trademark, Registration, Income Techs, ITR and TDS, JST course, Automation of Balance Sheet, TDS and TCS का course, Accounting with Teleprime, Company Registration, and then आपको लगेगा कि कुछ courses के नाम यहाँ repeat हो रहे हैं, actually जो thumbnail yellow color में हैं, वो limited validity के courses हैं, और जो black color के यह thumbnail हैं, यह lifetime validity के courses हैं, courses में कोई difference नहीं, सरफ validity में difference हैं, जिस भी course में आप interested हैं, उस पे क्लिक करें, जैसे आपको यह course buy करना है, यहाँ आने के बाद सबसे पहला काम करें कि यहाँ पर about the course दिया है, show more करें, और इस course के बारे में अराम से पढ़ें, 10-15 मिनट अराम से यहाँ spend करें, और जब आपको लगे कि यह course आपके need को satisfy कर रहा है, तो बस add to card कर दे, add to card करते ही आप से कुछ basic info आपके पूछी जाएंगी, और आपका यहीं से username and password भी create हो जाएगा, जिसके बाद आप यहाँ पर login करके ही course को देख पाएंगे, तो बहुत ही easy है हमारे courses में enroll करना, और यहाँ पर combo courses का भी section है, तो अगर आपको लगे कि मुझे तो JST भी सीखना है, income tax भी सीखना है, ITA भी सीखना है, तो आपके लिए हमारे combo courses अवलेबल है, तो cagurujiclasses.com पर आए और हमारे courses का benefit ले, किसी भी तरह की query के लिए contact का tab है, आप team के साथ contact कर सकते हैं, thank you so much for watching.